दोस्तों, मालती के मौत के बाद आप देख रहे हैं यूट्यूब पर मातम सा छा गया। यूट्यूब पर एक के बाद एक तमाशे शुरू हो गए हैं और अब नहीं लगता मालती को इंसाफ मिल मिल पाएगा। क्या आप लोग चाहते हैं कि मालती को इंसाफ मिले जो बेवजह दुनिया से चली गई? कई लोगों ने मालती पर कई प्रकार के इल्ज़ाम लगाए और कई लोगों ने मालती की यहाँ पे मालती के इंसाफ की मांग की है। और हमने भी एक बात रखी थी कि मालती का जो भी जिम्मेदार है उस व्यक्ति को इंसाफ मिलना चाहिए, लेकिन कहीं से कहीं तक नज़र नहीं आ रहा क्योंकि बहुत सारे सबूत गायब हो रहे हैं और जो लोग आवाज़ उठा रहे हैं उन लोगों की आवाज़ को दबाने की कोशिश की जा रही है। यहाँ पे एक औरत दुनिया से चली गई और छोटी सी नादानी के कारण, अगर मालती ने उस समय कंप्लेंट किया होता कहीं ना कहीं मालती आज जिंदा होती और उस पर जांचें गंभीर होती। और जैसे कि अभी अभी मैंने वीडियो देखा एक अलका जी का, तो वो बता रही थी कि जो vishnu Raj का चैनल है उसमें से vishnu Raj की वीडियो गायब हो रही है, जो कि बहुत बड़ा सबूत है। और वो वीडियो ऐसी बात नहीं है कि वहाँ से गायब हो रही है, कहीं और नहीं होगी, सारी सोशल मीडिया पे वो वायरल हो चुकी है। हम लोगों के पास भी वो वीडियो है और कई जगह वीडियो सेव है। तो ये जो गलतियां हो रही है वो उस चीज़ को छुपाने की कोशिश की जा रही है। यहाँ पे मैं vishnu Raj को दोषी बिल्कुल भी नहीं मान रही हूँ जब तक कानून उसे दोषी नहीं मानता, जब तक नहीं पता चलता कि कौन दोषी है, किसने ये चीज़ें की है, तो वहाँ पे हम उसको दोषी नहीं मान सकते। मैंने आज एक वीडियो देखा जिसमें मालती का जो वकील है उसकी बात सुनी, जो बोल रहे थे कि मालती वाले केस में अगर किसी ने ये नहीं भी किया है लेकिन वो मानसिक रूप से इस तरीके से डिस्टर्ब कर दी गई थी, कोई ना कोई तो उसका जिम्मेदार है, किसी न किसी के कारण तो उसकी जान गई है। जैसे कि आप सब लोग जाते हैं, जानते हैं किसकी वजह से ये चीज़ें हुई थी, किसकी वजह से मालती की जान हुई गई, आप लोग जानते हो। और gorakhpuriyabhoji ने आवाज़ उठाई तो इतना बड़ा कांड हो गया और कांड के पीछे बहुत गलत हुआ क्योंकि जो कानूनन प्रशासनिक अधिकारी थे उनके साथ गलत हुआ। ये कहीं ना कहीं एक नादानी के कारण जो भी रहा इसमें रीजन वो क्लियर हो जाएगा। gorakhpuriyabhoji के लिए कई कई लोगों ने उसके खिलाफ खड़े हो गए, कई लोग उनके सपोर्ट में खड़े हो गए। यहाँ पे हम हमेशा सच के साथ खड़े थे और यहाँ पे हमने एक मांग रखी थी कि मालती को इंसाफ मिलना चाहिए और कहीं से कहीं तक नज़र नहीं आ रहा कि मालती के लिए शायद कोई आवाज़ उठाएगा, उसकी आवाज़ को दबाने की हर तरफ से कोशिश की जाएगी, लेकिन हमारी जंग जारी है। हम कोशिश करेंगे, कोशिश करेंगे नहीं, हंड्रेड परसेंट हम कोशिश कर रहे हैं कि मालती के साथ का जो भी गुनहगार है उसे तगड़ी से तगड़ी सजा मिले, वो सामने आए। जितनी ऑडियंस जानना चाहती है कि क्या हुआ मालती के साथ, जो पता चलना चाहिए, कानून के दायरे में रह के चीज़ें क्लियर होनी चाहिए, निष्पक्ष जांच होनी चाहिए। मालती के पिता का जो बयान देख रही थी बहुत गलत हुआ, उनकी लड़की चली गई और जैसे रोते हुए उतने बुजुर्ग व्यक्ति जिन्हें जो कह रहे हैं कि मुझे बोलना भी नहीं आता, मैं इतना पढ़ा लिखा भी नहीं हूँ, लेकिन मेरी बेटी दुनिया से चली गई। एक बाप का दर्द जो है ना, एक बाप समझ सकता है जिसकी बेटी दुनिया से चली गई, एक छोटा सा बच्चा जिसके सिर से माँ का साया चला गया।
और यहाँ पे समझ नहीं आ रहा विष्णु की चैनल से वीडियो प्राइवेट कौन कर रहा है, विष्णु की चैनल से वीडियो डिलीट कौन कर रहा है। आखिर जब सबूत है पूरी पब्लिक में वो शो हो चुके हैं तो उनको डिलीट करने का क्या मतलब है, उन्हें प्राइवेट करने का क्या मतलब है? क्या उनके प्राइवेट होने से बच जाएगा जिसने गुनाह किया है? यहाँ पे मैं बिल्कुल भी नहीं कह रही हूँ कि विष्णु ने ये चीज़ किया है, लेकिन ये सब चीज़ क्लियर है ना। विष्णु जिम्मेदार तो है, विष्णु ने शादी करा दी अपनी पत्नी की और विष्णु ने ही आ, कहा कि मुझे मेरे साथ ये ये चीज़ें हो रही है। उसके बाद मालती आ, दूसरे दिन वीडियो आता कि मालती दुनिया में नहीं रही। अब मालती वाला केस दूसरी टॉपिक पे चला गया, उसका मोड़ अलग चला गया, गोरखपुरिया भौजी पे आके अटक गया है और कई लोग गोरखपुरिया भौजी के खिलाफ हो गए हैं और कहीं ना कहीं वो भी हार चुकी है। वो भी ये बात कहती नजर आ रही है कि मैं मालती के केस में अब हाथ नहीं डालूंगी। क्या एक बेगुनाह एक मासूम इस दुनिया से ऐसी ही चली जाएगी? उसका उसको कभी न्याय नहीं मिल पाएगा? अब कई लोग आके मुझे बोलेंगे सोशल मीडिया पर कोई इंसाफ नहीं मिलता, आप कानून इस चीज़ को करेगा। बिल्कुल कानून करेगा, हम हक रखते हैं अपनी बात को यहाँ पे रखने का, हमें हक है, हम सोशल मीडिया से जुड़े हैं तो अपनी बातों को रखने का हमें अधिकार है। और इस वीडियो के माध्यम से लोगों तक बात पहुंचती है, लोगों तक बात पहुंचने का मतलब हमारे प्रशासन तक बात पहुंचती है, कहीं ना कहीं लोग जागरूक होते हैं। कमेंट्स के माध्यम से आप ज़रूर बताना, क्योंकि बहुत ज़रूरी है इस समय मालती के लिए आवाज़ उठाना। ये मुद्दा मालती को लेकर उठा था, लेकिन यहाँ पे गोरखपुरिया भौजी शिकंजे में फंस गई और जो दूसरे हैं गोलू गोलू वो अभी जेल में है और एक राधा radharaj गोरखपुरी जो है वो भी उनके ऊपर भी शिकंजा कसा हुआ है। लेकिन कानून इतना सख्त नहीं है, कानून बिल्कुल जांच करेगा निष्पक्ष। सीसीटीवी कैमरे की मांग की जाए। मेरी ये प्रशासन से मेरा रिक्वेस्ट है, हाथ जोड़कर प्लीज़ सीसीटीवी कैमरे की फुटेज निकाली जाए और सच को सामने लाया जाए, उन सब जिम्मेदारों को सामने लाया जाए जिनकी वजह से आज सोशल मीडिया पे इतना ज़्यादा हंगामा मचा हुआ है, जिनकी वजह जिस वजह से एक महिला दुनिया से चली गई। उस छोटे बच्चे का क्या कसूर था? उसकी माँ दुनिया से चली गई, उसका बाप जेल में है और बाकी लोग आपस में लड़ रहे हैं इस मैटर को लेके। ये लड़ाई का विषय नहीं है, यहाँ पे हम लड़ने के लिए नहीं आए, यहाँ पे किसी की ज़िंदगी का सवाल है, किसी की जान चली गई है, कोई बच्चा अनाथ हो गया है, कोई कितने लोग जेल में है, कितनों के ऊपर शिकंजा कसा हुआ है। प्लीज़ ऐसा कुछ ना करें जिस वजह से किसी के ऊपर प्रॉब्लम आ जाए, कोई मुसीबत में फंस जाए। आप केवल व्यूज़ का खेल मत खेलिए, बार बार बोल रही हूँ, व्यूज़ व्यूज़ का खेल मत खेलिए। आते हो चैनल पे गालियाँ देने आते हो। हाँ, एक मुझे कमेंट आ रहा बहुत ज़्यादा, वो बंदी बार बार मुझे बुढ़ी सुड्ढी बोलती है। भाई मैं हूँ उम्र की चालीस फोर्टी, मेरा टेन सितंबर को मुझे फोर्टी हो चुके हैं, तो इसलिए आपकी अगर माँ बूढ़ी होगी तो उसे क्या आप छोड़ दोगे या आप खुद बूढ़े हो जाओगे तो आपकी औलादें इस तरीके का लैंग्वेज का इस्तेमाल करेंगी?
आप जैसे को जवाब देना ज़रूरी नहीं समझती, लेकिन आप लोग फेमस होने को ना किसी के टांगा खींचने को तैयार रहते हो, इसलिए ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। वैसे भी मैं पॉजिटिव रहती हूँ, हम लोगों के साथ पास इतना समय नहीं होता आप जैसे फालतू लोगों की फालतू बातों में उलझ कर अपने समय को बर्बाद करें, अपने माइंड को डिस्टर्ब करें। हमें फ़र्क नहीं पड़ता है, दुनिया भर की बहुत सारी चीज़ें होती हैं और कई लोग आके बोल देते हैं भाई सोशल मीडिया पर क्या क्या चीज़ें खोलोगी, वो सब चीज़ उखेलेंगे जो हमारे समाज के दायरों से बाहर होती है, हमारे समाज के विरोध में होती, उन सब चीज़ों को हम उखेलेंगे। हम हक रखते हैं कहने का। आप जैसे बच्चे ना भगोड़े टाइप के जो अपने माँ बाप को धोखा दे के भाग जाते हो, वही आके यहाँ पे बूढ़ी सूढ़ी बोलते हो। और आप लोगों को मैं बहुत अच्छी तरीके से जानती हूँ। कुछ लोगों की मैंने आईडी निकाली थी पिछली बार, केवल वार्न कर दिया था कि मैं शो नहीं कर रही हूँ, कौन लोग थे उनकी आईडी निकाली थी। तो मैं नहीं चाहती छोटे छोटे मुद्दों को आप लोगों को प्रॉब्लम में आ जाओ, तो इसलिए ऐसे गलत काम मत करिए। सोशल मीडिया है, इंटरनेट है, उसका गलत इस्तेमाल मत कीजिएगा, क्योंकि बहुत बड़ी बात नहीं है आपकी आईडी निकालना। आप क्या सोचते हो किसी भी आईडी से किसी को गाली जाके दे दोगे, और जो मेरे खिलाफ खड़े हो रहे तो आप खड़े ही रहिए, मैं आपका यहाँ नाम लेना ज़रूरी नहीं समझती। वैसे भी मैंने कई लोगों को डू नॉट डिस्टर्ब में डाल रखा, मैं देखना नहीं पसंद करती हूँ आप लोगों को। तो आप लोग जितना अपना गंद उगलना उगलते रहिए, यहाँ पे जो सच है उसके लिए हम डट कर खड़े हैं, उसके लिए हमें रोकने का अगर आपको हिम्मत हो तो सीधे कोर्ट से नोटिस भेजना, और इस तरह की गंदी हरकतें हमारे आगे आपका नहीं चलेगा। भगवान ने इतनी शक्ति दी है हमें, हम सही गलत का अंदाज़ा लगा सके। आपकी नज़र में अगर सही है ना तो आपकी मेंटलिटी है, हम उसको डिस्टर्ब नहीं करना चाहते। आप अपने नज़रिए से सही हो, हम अपने नज़रिए से सही है, तो अपनी बातें रखो, अपनी बातें आगे बढ़ाओ। हम आपको कोई जवाब नहीं दे रहे, हम आप हमारा आपसे कोई लेना देना नहीं है। ये हमारा अपना पक्ष है जो हम अपने व्यूअर्स के सामने रखते हैं, जो चीज़ों को समझते हैं उनके सामने रखते हैं। आप आके किसी को गाली देते हो तो ये समझ लो किसी सोशल मीडिया पे किसी के खिलाफ गलत बोलना भी कानूनन अपराध है। उस दायरे में आते हो आप, तब तक हम नहीं बोलते जब तक हम बर्दाश्त की हद रखते हैं। ऊपर वाले ने बहुत ताकत दी कि हम ऐसे निगेटिव चीज़ों को बिल्कुल ध्यान न दें, इसलिए ज़्यादा हम जवाब नहीं देते। यहाँ पे गोरखपुरिया भौजी के साथ खड़े हैं जो लोग गाली गलौज अपशब्दों का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो का ये केस बहुत क्रिटिकल है, तो सोच समझ के कीजिएगा, क्योंकि अगर आपने कुछ ऐसी गलतियां करी, आप देख रहे हो ना नतीजा, कुछ अनजान गलतियों की वजह से कानून के दायरे में आ चुके हैं कुछ लोग। गोरखपुरिया भौजी को नहीं पता था उनके खिलाफ क्या क्या चीज़ें चल रही है, और कुछ बोलने में एक्साइटमेंट में ज़्यादा उन्होंने बोल दिया, तो वही चीज़ आपको दिखी, आपको ये नहीं दिखा वहाँ पे वो क्या कर रही थी। फाइनली जो सीसीटीवी जो वीडियो है उसमें दिख रहा है कि वो बीच बचाव कर रही है, इस वजह से कानून उनके साथ नरमी से ही पेश आएगा। और हम भी उम्मीद करेंगे अपने प्रशासन से, रिक्वेस्ट करेंगे हाथ जोड़ के, प्लीज़ सीसीटीवी फुटेज निकालें, निष्पक्ष जांच करें, कोई निर्दोष को सजा नहीं होना चाहिए। जो दोषी है, जिसने प्रशासन के साथ गलत किया है, जरूर उस पर कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए। बिल्कुल, अगर प्रशासन के साथ गलत हो रहा है, उस पर कानूनी कार्रवाई नहीं हुई तो आगे लोगों की हिम्मत बढ़ जाएगी। लेकिन जो निर्दोष है, जैसे कि गोरखपुरिया भौजी मांग कर रही हैं सीसीटीवी फुटेज निकाला जाए, तो हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, प्लीज़ किसी भी महिला को बेवजह निर्दोष गलत साबित ना हो, क्योंकि जब वो मांग रही तो ये प्रशासन का हक बनता है कि इस पर निष्पक्ष जांच करें, सीसीटीवी फुटेज निकालें और उसकी निष्पक्ष जांच करें कि कौन दोषी है कौन निर्दोष है। निर्दोषी को सज़ा नहीं मिलनी चाहिए, दोषी को हंड्रेड परसेंट सज़ा मिलनी चाहिए, जो कि कानूनन है भी। और दोस्तों बाकी क्या कहूँ मैं गोरखपुरिया भौजी के बारे में इतना ही कहना चाहती हूँ, सच के लिए लड़ी थी वो। कई लोगों ने कहा गलत है वो, नचनिया वो ये है वो है, तमाम चीज़ें आपने कहा, आपने कहा भगौड़ी है, उसने भाग के शादी की। मैं सारी चीज़ों को दरकिनार करती हूँ क्योंकि यहाँ पे वो मालती चौहान के लिए आवाज़ उठा रही थी। सिर्फ एक चीज़ देखती हूँ, अगर कोई सही चीज़ के लिए आगे बढ़ना चाहता ना गलत चीज़ों को छोड़ के, तो आप लोग नहीं चाहते हो आगे बढ़े, आप उसको वहीं पे ठहरा देना चाहते हो कि वो भागी थी, वो तब भागी थी ना, वो एक्सेप्ट भी करी है ना, लेकिन अब कोई और बच्चा ना भागे, उससे एक सबक भी होना चाहिए, क्योंकि आप लोग चाहते हो वो भागी थी, उस चीज़ को तो पकड़ो, लेकिन अब जो वो कर रही वो आप नहीं देखना चाहते हो, उस चीज़ को छोड़ दीजिए जो हो चुका है। एक महिला जिसके साथ गलत हुआ उसके इंसाफ के लिए आवाज़ उठा रही थी वो, तो वो चीज़ें देखिए ना कि वो सही भी कर रही है, तो आपको उनका गलत दिख रहा है तो सही क्यों नहीं नजर आ रहा? जो सही चीज़ें कर रही उसे भी देखिए, उसको भी देखिए, उसे क्यों नज़रअंदाज कर रहे हो? नहीं, आपको पुरानी चीज़ों में घुसना है कि वो गलत है, वो नचनिया है, वो ये है वो है, तमाम चीज़ें हैं। तो आप प्लीज़ यहाँ पे मालती के लिए आवाज़ उठाइए, मालती की इंसाफ की ये आवाज़ नहीं दबनी चाहिए, मालती को इंसाफ मिलना चाहिए। उस बच्चे का दर्द देखिए, एक छोटा सा बच्चा, आ, क्योंकि माँ से बढ़कर कोई नहीं होती है दुनिया में, माँ से बढ़कर कोई नहीं कर सकता बच्चे का, सिर्फ मालती ही थी जो अपने बच्चे को देख सकती थी, समझ सकती थी उसकी भावनाओं को। बाकी और रिश्ते स्वार्थों पर टिके होते हैं और कितना ही अपना होना वो भी अपना नहीं होता, क्योंकि जो दर्द एक माँ झेल सकती वो कोई और नहीं झेल सकता। तो दोस्तों बहुत दुख हुआ क्योंकि इस कहानी ने इतना खतरनाक मोड़ ले लिया, इस कहानी ने इतनी ज़िंदगियों को परेशान कर दिया, लेकिन मालती चौहान की बात वहीं की वहीं, आपस में यूट्यूबर भीड़ पड़े हैं, दो पक्षों में गुट बन गए हैं, वो उसे गाली गलौज, वो उसे गाली गलौज, इसलिए इसे लड़ाई झगड़े का अड्डा न बना के मालती चौहान के लिए इंसाफ का अड्डा बनाइए, वरना दुनिया में अगर ऐसी औरतें चली गई ना बेकसूर, उनके लिए कोई आवाज़ नहीं उठाएगा, उनके लिए कोई नहीं बोलेगा, लोग सोचेंगे क्या करना है, मर भी गई तो इसके लिए कौन बोलने वाला है। इसलिए जो जुर्म बढ़ जाएंगे। इस जुर्म को रोकने के लिए ज़रूरी है कि जो दोषी है, जिसने गलत किया है, उसको सज़ा मिलनी चाहिए। उस मासूम बच्चे को देखिए, उसका क्या दोष था, उसके सर से माँ का साया चला गया, जिंदगी भर के लिए अनाथ हो गया वो बच्चा। जो भी जिम्मेदार है उसको सज़ा मिलनी चाहिए। और इसमें हम मालती के गुनहगारों को सज़ा दिलाने के लिए हमारी आवाज़ है जो दबेगी नहीं बिल्कुल भी। और आप लोग जितना हमें गलत कहते हैं कह लीजिए, क्योंकि हमें फ़र्क नहीं पड़ता। कीचड़ में पत्थर मारो तो उसके छींटे ही आते हैं, इसलिए हम उस दलदल में नहीं फंसना चाहते। वैसे भी मैं गलत लोगों की वीडियोस पे कभी जाती नहीं हूँ, कौन किसको क्या कह रहा है, इतना समय नहीं रहता हम लोगों के पास कि आप लोगों की गंदी गालियाँ सुने। और फिर भी आप जब नहीं देखते हम लोग तो आप कमेंट करने यहाँ पे आ जाते हो, गंदी गंदी कमेंट करने। लेकिन आपकी मर्जी, मैं अपने चैनल से उसको रिमूव कर देती हूँ, तो वो आपका सवाल रहता है कि रिमूव कर दिया तो भैया हम गंदगी नहीं रखना चाहते, हम ऐसे बिल्कुल भी गंद को अपने उसमें नहीं रखना चाहते, इसलिए हम अपने चैनल से रिमूव कर देते हैं। बाकी thank you so much दोस्तों। मैं मंजू विश्वकर्मा हल्द्वानी उत्तराखंड से एक छोटी सी समाज सेविका हूँ। महिलाओं के हित के लिए हमेशा कार्य करती आई हूँ और उम्मीद करती हूँ मेरे वीडियो के माध्यम से आपको भी कुछ ऐसा मोटिवेशन मैं दे सकूँ जिससे समाज और आपके हित में काम आए। तो thank you so much, तहे दिल से आपका धन्यवाद। नेक्स्ट टाइम मेरा वीडियो देखना चाहते तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक मिल सके। डेली सुबह आठ बजे मैं एक वीडियो डालती हूँ अपने समाज के हित के लिए, उस पर अपना प्यार बनाए रखें। Thank you so much, तहे दिल से धन्यवाद।